प्यारे अभ्यर्थियों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel RP Study Fever में। तो दोस्तों, विद्यार्थियों के मन में रहने वाला बहुत ही बड़ा प्रश्न या बहुत ही बड़ा कंफ्यूजन उनके दिमाग में रहता है कि सर BA के साथ BSTC हो सकती हैं या फिर BSTC के साथ BA हो सकती हैं क्या। काफ़ी सारे विद्यार्थी जो कि अभी ट्वेल्थ में है या जिन्होंने ट्वेल्थ भी कर रखी है, उनके मन में एक प्रश्न ज़रूर रहता है कि हमें BA और BSTC साथ करनी है, क्या हम कर सकते हैं या फिर BSTC के साथ BA कर सकते हैं या फिर नहीं। काफ़ी सारे अभ्यर्थियों ने देखिए कमेंट किया है कि सर मेरे BA की, ठीक है ना, BA की किसी ने कहा फर्स्ट ईयर चल रही है या किसी ने कहा BA की मेरी सेकंड ईयर चल रही है, तो क्या मैं साथ में BSTC कर सकता हूँ क्या, ठीक है ना, BSTC कर सकता हूँ क्या, अगर कर सकता हूँ तो कैसे कर सकता हूँ, आगे क्या मान्य होगा या नहीं जब आप जॉब्स के लिए अप्लाई करोगे, ठीक है ना, जॉब्स के लिए जब आप अप्लाई करोगे, चाहे वो टीचिंग हो या फिर कोई और जॉब हो, तो उसके लिए जब आप अप्लाई करोगे तो क्या उसमें वैलिड होगा या नहीं, तो पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। इसी वीडियो के बाद आपका सारा कन्फ्यूजन, सारे जो डाउट्स हैं इस प्रश्न को लेकर वो समाधान हो जाएंगे। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं दोस्तों BA और BSTC के बारे में। देखिए दोस्तों, BA और BSTC, BA और BSTC, ठीक है ना, ये दोनों जो है दोस्तों मिनिमम इनकी जो योग्यता रहती है वो रहती है दोस्तों ट्वेल्थ पास आउट, ठीक है ना। जो भी विद्यार्थी जिन्होंने ट्वेल्थ पास कर ली है वो BA, BA में योग्य हो जाता है। BA फर्स्ट ईयर का एग्जाम देने के लिए या उसका फॉर्म भरने के लिए अप्लाई हो जाता है और BSTC का फॉर्म भरने के लिए भी अप्लाई हो जाता है। यानी कि BA और BSTC दोनों ऐसे कोर्सेज हैं जो कि बारहवीं पास करने के बाद किए जाते हैं। और आपको बता दूं दोस्तों, BA जो है, ठीक है ना, BA जो है तीन साल का एक डिग्री कोर्स होता है जो कि स्नातक होने के लिए अंडर ग्रेजुएट कोर्स होता है, ठीक है ना। अंडर ग्रेजुएट एक कोर्स होता है BA जो कि तीन साल का होता है, फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर और फाइनल ईयर। और BSTC जो है दोस्तों थर्ड ग्रेड टीचर बनने के लिए, थर्ड ग्रेड टीचर बनने के लिए रीट में एलिजिबिलिटी के लिए दोस्तों दो साल का किया जाने वाला कोर्स है, दो साल का किया जाने वाला कोर्स है। ट्वेल्थ पास करने के बाद दोनों कोर्स के लिए जो है योग्य आप हो जाते हैं। अब देखिए दोस्तों BSTC की मैं बात करूं, ठीक है ना, BSTC की मैं बात करूं, इसमें दोस्तों आप थर्ड ग्रेड टीचर के लिए एलिजिबल हो जाते हैं, जबकि BA करने के बाद आप कई सारी जॉब्स के लिए जो है अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है ना। अब काफ़ी सारे अभ्यर्थियों के मन में ये डाउट रहता है कि सर अगर हम BA के बाद BSTC करते हैं, ठीक है ना, ट्वेल्थ हमने पास आउट कर लिया है या फिर एक साल पहले हमने ट्वेल्थ कर लिया है, अब हम BA करना चाहते हैं, तो BA के बाद अगर BSTC करते हैं तो दोस्तों हमारे कितने साल, तीन साल तो BA के नष्ट हो जाएंगे और दो साल BSTC के नष्ट हो जाएंगे, यानी कि पाँच साल आपके दोनों में लग जाएंगे। या फिर पहले दो साल की BSTC करते हैं उसके बाद तीन साल की BA करते हैं तो उसमें भी पाँच साल लॉस हो जाएंगे। तो कोई ऐसा तरीका नहीं है जिससे कि हमारे दो साल बच जाए और ये दोनों कोर्सेज जो है एक साथ किए जा सके। तो देखिए दोस्तों बिल्कुल ठीक है ना, BA के साथ में आप बिल्कुल BSTC कर सकते हैं। अगर आप BSTC में योग्य हो गए हैं यानी कि आपने BSTC का फॉर्म अप्लाई किया है या फिर अभी नहीं भी किया है तो भी आप देख लेना, BSTC में अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो दो साल की आपको BSTC करनी पड़ती है, उसके साथ में आप BA भी कर सकते हैं। किस प्रकार से करेंगे तो देखिए दोस्तों, BSTC का एक अलग संस्थान होता है, यानी कि जो BSTC करवाते हैं वो उनका एक अलग संस्थान होता है, एक अलग इंस्टीट्यूट होता है, जबकि BA आप किसी भी कॉलेज से करते हो, BA आप किसी भी कॉलेज से करते हो उसका अपना एक अलग इंस्टीट्यूट होता है, यानी कि दोनों जो कोर्सेज होते हैं वो अलग अलग संस्थान करवाते हैं, यानी कि ये दोनों कोर्सेज, ठीक है ना, बोर्ड ऐसी मान्यता करता है कि दो कोर्सेज एक यूनिवर्सिटी से आप नहीं कर सकते, ठीक है ना। अगर आपका संस्थान अलग है, BA का संस्थान अलग होता है और BSTC का जो संस्थान है वो अलग होता है, यानी कि दोनों कोर्सेज एक साथ किए जा सकते हैं, ठीक है ना। तो ये तो प्रश्न का समाधान आपको मिल गया कि BA के साथ में BSTC हो सकती है या फिर BSTC के साथ में BA हो सकती है क्या, ठीक है ना। तो बिल्कुल दोस्तों आप BA के साथ में BSTC कर सकते हैं या फिर BSTC के साथ BA कर सकते हैं। किस प्रकार से आपको करनी है इस प्रश्न का मैं जवाब देता हूं। देखिए दोस्तों, ट्वेल्थ पास करने के बाद BSTC में अगर आप योग्य हो जाते हैं तो ये दो साल का कोर्स होता है, ठीक है ना, दो साल का कोर्स होता है और ये एक रेगुलर कोर्स होता है, इसमें आपको डेली जाना पड़ता है, ठीक है ना। ये एक रेगुलर कोर्स होता है दो साल का। और जब आप दोस्तों BSTC रेगुलर करते हैं तो साथ में जो आपकी BA है वो आपकी दोस्तों प्राइवेट करनी पड़ेगी, ठीक है ना। आप BSTC रेगुलर करते हैं तो BA आप रेगुलर नहीं कर सकते, ठीक है ना। BSTC तो वैसे ही आपकी रेगुलर होती है, उसके साथ में आप BA जो है रेगुलर नहीं कर सकते। BSTC के साथ में आपको BA स्वयं पार्टी विद्यार्थी के रूप में ही करनी पड़ेगी। स्वयं पार्टी का मतलब BA का फॉर्म आपको प्राइवेट से भरना पड़ेगा, ठीक है ना। आज काफी सारे कैंडिडेट और मेरे मित्र लोग भी ऐसे हैं जिन्होंने BSTC की थी, ठीक है ना, जिन्होंने BSTC की थी और साथ में उन्होंने BA का फॉर्म भी प्राइवेट से अप्लाई किया था। चाहे किसी भी यूनिवर्सिटी से करो आपकी वो डिग्री मान्य होगी, ठीक है ना। BSTC की भी डिग्री मान्य होगी, जो कोर्स होता है उसका जो डिप्लोमा होता है वो भी मान्य होगा और जो BA की डिग्री होगी वो भी आपके मान्य होगा। बस शर्त आपको BA की डिग्री रेगुलर नहीं करनी है, ठीक है ना। अगर आप BSTC करते हैं तो आपको BA की डिग्री रेगुलर नहीं करनी है, वरना देन हो जाएगी, वरना आप समस्या में फंस सकते हो आगे। तो आपको BA का फॉर्म जो है प्राइवेट से अप्लाई करना पड़ेगा। जब भी प्राइवेट के फॉर्म निकलते हैं तो आपको प्राइवेट फर्स्ट ईयर का फॉर्म जो है वो किससे, प्राइवेट से भरना पड़ेगा, ठीक है ना। तो बिल्कुल दोस्तों BSTC के साथ में आप BA बिल्कुल कर सकते हैं। सरकार ने ऐसी मान्यता दे रखी है कि BA के साथ आप BSTC भी करते हैं। अगर आप BA के बाद BSTC करते हैं तो इससे आपके पाँच साल वेस्ट हो जाते हैं। तो पाँच साल वेस्ट होने से रोकने के लिए आपको BA के साथ में BSTC भी करनी चाहिए, क्योंकि दोस्तों BSTC से आप थर्ड ग्रेड टीचर के लिए अप्लाई हो जाते हैं, रीट के लिए अप्लाई हो जाते हैं और BA के बाद आप विभिन्न कोर्सेज में जो है विभिन्न नौकरियों में अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये था दोस्तों आज का बड़ा सवाल। काफ़ी सारे अभ्यर्थियों ने ये मैसेज किया कि सर उसके ऊपर एक वीडियो बनाइए, हम कंफ्यूजन है, जितने भी ट्वेल्थ में अभी विद्यार्थी है या ट्वेल्थ के बाद जो भी अभ्यर्थी है वो पूछ रहे थे कि BSTC के साथ में BA की जा सकती है क्या? अगर की जा सकती है तो कैसे की जा सकती है, इसका भी मैंने आपको आंसर दे दिया। और आगे इसकी क्या मान्यता रहेगी या नहीं, तो इसका भी मैंने आंसर दे दिया। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपके सारे डाउट्स यहाँ पर क्लियर हो जाएंगे। इसके अलावा भी कोई डाउट बचा है, कोई प्रश्न बचा है तो कमेंट में पूछ लीजिएगा, उसके ऊपर डिटेल से वीडियो बना दी जाएगी। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लेना, क्योंकि इसी तरह की महत्वपूर्ण वीडियो और नोटिफिकेशन इस चैनल पर आपको देखने को मिलेंगे। तो मिलते हैं किसी और नए वीडियो में, तब तक लेते हैं अलविदा, धन्यवाद।